Hey everyone, कैसे हैं आप सब लोग? Hotel Management अगर आप 24 में करना चाहरे हैं और इस साल इसका Entrance Exam वगरा देना चाहते थे और इसके बारे में आपको कोई भी knowledge नहीं है तो ये वीडियो आपके लिए तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ क्या आपको Entrance Exam देना कंपलसर ही है या फिर उसके बिना भी आप कुछ कर सकते हैं उसके बिना भी आपका कुछ काम चल जाएगा तो अगर आप मेरे चैनल को फॉलो करते होंगे तो definitely आपको ये अब तक पता चल गया होगा कि Hotel Management का Entrance Exam होता है इसके बाद आता है कि भई इसका फॉर्मैट वगरा क्या होता है तो वो multiple choice question के हिसाब से होता है इसके लावा इसमें कौन-कौन से ये तरीके के चीज़ें पूछी जाती है वो आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा इसमें आपको आपका current affairs पूछा जाएगा service aptitude, maths वगरा ये सारी चीज़ें English हो गई ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती है इस related multiple choice questions वगरा पूछे जाते हैं इसकी आपको preparation करनी पड़ेगी अब बात आती है कि भाई इसका form वगरा कब आता है तो form जो है as of now January हो रहा है और अभी तक form नहीं आया है जो इसका form generally आता है वो लगबग January end में या फिर February की शुरुआत में आता है तो अगर आप इसे latest में वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज आप चैनल को subscribe कर लीजे आपको जो भी information होगी आगे future में definitely मिल जाएगी इसके बारे में और अगर आप बाद में इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप मान के चलिए form आचुका अब जो next question आता है वो यह है कि इसका exam कब होगा तो इसका exam जो होता है generally मई-June के बीच में आप expect कर सकते कि या तो मई-End में या जून की शुरुआत तक इसका exam हो जाएगा इससे ज़्यादा डिले नहीं होगा 5-7 साल पहले की बात करें तो यह exam generally April end में या फिर मई में हो जाया करता था अब यह थोड़ा बहुत because Corona की वेज़े से थोड़ा बहुत इसके timings वगरा shift हो गई इसकी वेज़े से यह आपको मई end में के आसपास आपको देखने को मिल सकते हैं यह exam आपको हो जाएगा इसके बाद अगर हम बात करें तो आती है counseling की बारी तो counseling के लगवग 3 round होते हैं जिसमें आपको first round में जो भी college अलॉट होगा अगर आपको पसंद नहीं आ रहा है तो आप second round of counseling के लिए जा सकते हैं third round of counseling के लिए जा सकते हैं यह सब चीजें इसमें होती हैं इसके बारे में detail में आगे कभी future में बदाऊँगा और यह counseling process वगरा सब कुछ आपका July में खतम हो जाता है August में generally जो होता है classes वगरा शुरू हो जाती है August मिड से या end से तो यह तो था exam के बारे में और क्या-क्या चीजें सारी होती हैं अब बात आती कि preparation कैसे करनी है तो preparation करने के लिए देखो क्योंकि exam जो होता हो बहुत जादा hard नहीं आता है moderate आता है ठीक है ना तो उसके लिए आपको कोई special note वो करने की जरौत नहीं है कोई coaching वगरा ये सब लेने की जरौत नहीं है आपका direct अगर आप खुद से पढ़ेंगे तो भी आप कर सकते हैं अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं तो बस आपको इसके लिए कोई study material वगरा purchase करना पड़ेगा वो आप internet पे जाके Amazon वगरा में जाके भी देख सकते हैं साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि यार आप PDF से पढ़ सकते हैं तो मेरे पास एक बहुत अच्छी book available है PDF में वो आप उससे preparation वगरा कर सकते हैं जिसके charges बहुत bare minimum होंगे तो अगर आपको चाहिए तो आप मेरे से WhatsApp कर सकते हैं नंबर आपको नीचे दिख रहा होगा अगर आपको book चाहिए तो आपको ले सकते हैं इससे आपकी preparation भी हो जाएगी और आपको कोई coaching लेने की जरुत पड़ेगी especially अगर आप पढ़ने में सही है अगर आप पढ़ने में इतने खास नहीं है तो फिर आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा शायद कोई coaching वगरा की जरुत पड़ जाए बट उसके अलावा एक और option आपके लिए होता है इसी से आता है हमारा next question की क्या आपको hotel management अगर करना है तो उसके लिए क्या entrance exam देना compulsory है या नहीं तो ऐसा कोई compulsion नहीं है आप hotel management करना चाते है और entrance exam देना चाते है वो आपकी मर्जी अगर आपको लगता है कि top IHM like IHM PUSA वगरा में अगर आपको admission लेना है तो उसके लिए और कोई method नहीं है आपको ये entrance exam ही देना पड़ेगा और उसके बाद अगर आप 1000 बच्चों में बहुत ही अच्छी rank लेके आओगे तो ही आपको college मिलेगा बट ऐसा कर पाना हर एक बच्चे के लिए possible नहीं है उनके लिए होता है जो लोग पढ़ने में बहुत अच्छे होते हैं जो ये paper वगरा अच्छे से देके अच्छी rank लेके उस college में चले जाते हैं लेकिन अगर आप हो एक average student आपको लगता है कि यार मैं exam वगरा में इतना अच्छा नहीं कर पाऊंगा तो आपके पास और option भी है आप direct admission वगरा ले सकते हैं बहुत सारे अच्छे colleges अवेलेबल हैं आज की rate में पहले के time पर होता था कि जादा colleges अवेलेबल नहीं होते थे आज से 15 साल पहले में भी तो तब ये ही एक option बच जाता था ये बहुत सारे तरीके हैं अगर आपको लगता है कि आप इन तरीकों से जादा बहतर कर सकते हैं और जादा अच्छा college ले सकते हैं तो ये वाले option भी आपके पास अवेलेबल है बस choose करना पड़ेगा आपको एक best option and I know उसके लिए बहुत सारे confusion आपके दिमाग में रहते हैं कि हमारे लिए कौन सा best option रह सकता है कि हमें exam देना चाहिए हमें direct admission लेना चाहिए क्या करना चाहिए तो उसके लिए आप मुझे whatsapp कर सकते हैं मेरा whatsapp number आपको नीचे दिख जाएगा reply आने में तोड़ा सा राइम लग सकता है उसके लिए थोड़ी से patience आपकी तरफ से चाहिए होगी और definitely आपकी मैं पूरी help करने की कोशिश करूँगा जिससे कि आपको minimum effort से भी best possible college option आपको definitely मिल जाएगा बाकी अगर आपको कोई भी question है कोई रही है तो आप मुझे whatsapp तो करी सकते हैं comment भी कर सकते हैं साथे साथ channel को subscribe कर लेजिए और instagram पर follow कर लेजिए बहुत सारी update आने वाली हैं आगे future में thank you so much have a nice day bye